Welcome to Ratan wines और uh, आज की वीडियो भी हमारी बहुत अच्छी स्पेशल वीडियो है क्रिकेट के ऊपर। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब करो यार, क्या कर रहे हो आप लोग? इतना बड़ा बड़ा आईपीएल मैचेस देखते हो, एक खाली सब्सक्राइब बटन नहीं दब रहा है आपसे। जल्दी सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों को भी बताओ। और आज की वीडियो भी हमारी स्पेशल वीडियो है, जैसे मैंने बताया आपको। आज की वीडियो है हमारी कौन होगा indiancricket का न्यू Head coach. तो अभी तो पहले आईपीएल चालू है, आईपीएल होने के बाद t20worldcup है, उसमें तो हमारे indianteam के कोच द्रविड़ ही रहेंगे, उसका टेंशन मत लो आप। अभी जो द्रविड़ फैंस हैं उन लोग, आप लोग टेंशन मत लो। तो अभी जो वर्ल्ड कप है, वर्ल्ड कप के बाद क्या होने वाला है, वर्ल्ड कप के बाद आने वाला है एक इंडिया में एक ड्रास्टिक चेंज टीम इंडिया में। पहले तो जो यंगस्टर्स हैं उनको पुश किया जाएगा थोड़ा कि अभी तुम्हारा चांस है इंडिया को रिप्रेजेंट करने का, तुम लोग अपनी परफॉर्मेंस दो। और जो सीनियर प्लेयर्स हैं उन लोगों को थोड़ा अभी रेस्ट देंगे, थोड़ा क्या हमेशा के लिए रेस्ट देने वाले हैं। और बहुत प्लेयर है ऐसे, मैं नाम नहीं लूँगा पर आप समझ गए रहोगे, क्योंकि ये वर्ल्ड कप उनका लास्ट है। तो जो न्यू एरा आएगा, जो न्यू यंगस्टर्स लोग आएंगे हमारे टीम में, उन लोगों को चाहिए रहेगा एक कोच indianteam का। तो वो जो कोच आने वाला है वो आएगा वर्ल्ड कप के बाद, t20worldcup के बाद। तो अभी के हिसाब से आपको पता है क्या हो रहा है, तो पहले तो वो जो कोच होगा उसको मिलेंगे तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा bcci के थ्रू, वो 2027 तक रहेगा। और वो जो ओडीआई वर्ल्ड कप आने वाला होगा ना, उसको भी वही कोच रहेगा। तो एक ऐसा कोच चाहिए जो ये पूरे यंगस्टर्स को एक अच्छा सा एक यूनिटी उनका सब क्रिएट करे, उनका मेंटेलिटी पे काम करे, ऐसा, क्योंकि बहुत ज़रूरत है हम लोगों को। और अभी हो रहा है ऐसे है, आपने सुना होगा कि नहीं पता नहीं, न्यूज़ में आपको बताता हूँ हुआ क्या है। तो सबसे bcci ना कुछ लोगों को अप्रोच कर रही है, अलग-अलग लोगों को कि ऑफर कर रही है कि तू इंडिया का कोच बनेगा क्या, तू इंडिया का कोच बनेगा क्या भाई, तू आएगा क्या भाई। तो अभी हुआ ऐसे है कि अ, मतलब पहला ऑस्ट्रेलियंस की बात करते हैं हम लोग। अ, पहले उन लोगों ने ऑफर किया है rickyponting को, rickyponting को अप्रोच किया, तो rickyponting, और दूसरा अप्रोच किया जस्टिन लेंगर को। जैसे मैंने आपको पिछले वीडियोस में बताया था कि जस्टिन लेंगर भी एक बहुत बड़ा कैंडिडेट है, मैंने आपको बताया है पिछले वीडियो में, वो देख लेना आप लोग। मैं आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में वो लिंक डाल देता हूँ, ठीक है, वो वाली वीडियो भी बहुत अच्छी है। और तो अभी हुआ ऐसे है कि जो जस्टिन लेंगर को जब अप्रोच किया तो जस्टिन लेंगर ने बात की है केएल राहुल से। तो केएल राहुल से उसने पूछा, भाई कैसा है प्रेशर इंडिया टीम को मैनेज करने का, सब कुछ कैसा है अंदर। तो केएल राहुल साहब ने उसको बताया है कि भाई जो तू यहाँ पे प्रेशर झेलता है ना एलएसजी में हमारे साथ, और जो पॉलिटिक्स होती है सब, ये जो प्रेशर है उसको टू इंटू हंड्रेड थाउजेंड टाइम्स कर दे, थाउजेंड टाइम्स उतना बड़ा प्रेशर है indianteam को मैनेज करना।
वो उसके सुनते ही उसके लग गए जस्टिन लेंगर के। तो इन शॉर्ट केएल राहुल की बातों में आके जस्टिन लेंगर ने मना कर दिया bcci को कि मैं कोच नहीं बनूंगा इंडिया का अपकमिंग। सोचो ये ऑफर ठुकराने वाला नहीं है जस्टिन लेंगर के लिए, पर वो समझ रहा है कि कितना बड़ा अंदर पॉलिटिक्स चलता है bcci में, अंदर indiancricket में, और कितना बड़ा प्रेशर आता है किसके द्वारा, हम लोगों के द्वारा और bcci के द्वारा और मीडिया के द्वारा। तो ये जो सब प्रेशर डालेंगे उस एक बंदे पे, उसने बोला मुझे नहीं करना है, मैं अपने घर पे शांति से जीऊंगा, ऑस्ट्रेलिया में जाके आराम करूंगा। सेम चीज़ हुआ rickyponting के साथ। rickyponting ने भी मना कर दिया, उसको भी ये सब प्रेशर नहीं झेलना है, अपने घर से दूर नहीं रहना है नौ नौ महीने आठ आठ महीने, तो उसने भी मना कर दिया। तो अब हुआ ऐसे है, ये बात आ गई है jayshah के ईगो पे अंदर कि ऐसा नहीं हो सकता, ये लोग मेरे को मना क्यों करेंगे। तो अब उसने आके प्रेस में बोला है कि हमने तो इनको ऑफर ही नहीं किया है जॉब, जो कि गलत है। वो लोग क्यों झूठ बोलेंगे, उनको ऑफर आया है तो वो लोग आएंगे बोलेंगे कि आया ऑफर, मैंने मना किया। तो अभी ये चीज़ आ रही है jayshah के ईगो पे bcci के। तो आज jayshah आके स्टेटमेंट देता है कि हमने तो उनको ऑफर ही नहीं किया है। अभी आपको क्या लग रहा है वो आप अपने माइंड में बनाओ, जो बनाना है, ऑफर हुआ है कि नहीं। तो अभी के हिसाब से bcci के टॉप लिस्ट में कौन है पता है आपको? एक ही आदमी जो सबको चाहिए इंडिया का कोच बने, सबको चाहिए, वो है हमारे गुरु gautamgambhir साहब, जो आईपीएल में बहुत ओवर अच्छा परफॉर्मेंस किया है kkr के साइड, मतलब kkr के साइड के द्वारा, <clears throat> उनके मेंटर है। तो अभी के हिसाब से सबसे टॉप प्रायोरिटी है। आज भी यही न्यूज़ आया है, आज भी यही न्यूज़ चल रहा है, आगे भी यही न्यूज़ चलेगा। ट्वेंटी सेवेंथ मई को फाइनल डिसीजन एप्लीकेशंस भरने हैं, सबको फॉर्म भरने हैं कि मैं कोच बनूंगा, मैं कोच बनूंगा। बहुत सारे कोचेस आए हैं, हरभजन सिंह ने भी किया है, और राहुल, राहुल द्रविड़ को भी अगर करना है तो वो कर सकता है, पता नहीं उसने किया है कि नहीं। तो अभी, अभी के हिसाब से है gautamgambhir सबसे टॉप प्रायोरिटी। gautamgambhir आपको मैं बताता हूँ अभी क्या होगा कि अगर वो बन गया कोच तो। gautamgambhir अगर कोच बनता है ना इंडिया का, देखो मैं आपको सिर्फ सच बताऊंगा, मैं कुछ अपना कोई स्क्रिप्ट नहीं लिखा है मैंने इस वीडियो के लिए, जो मेरे मन से आ रहा है, जो सच निकलेगा मैं आपको बताऊंगा। अंदर जो भी पॉलिटिक्स होती है ना indiancricket में, पहले तो ये सब बंद होएगी, पूरी टीम को लोग सेलिब्रेट करेंगे, किसी एक को प्रेज नहीं करेंगे, पूरी टीम प्रेज होएगी, सब पूरी टीम का तारीफ करेंगे।
अभी क्या होता है, या तो रोहित होता है या तो कोहली होता है अभी इस indianteam में, ये आगे चल के नहीं होगा। फिर अगर कोहली अगर खेलता भी है गलती से तो भी पूरा क्रेडिट उसको नहीं, वो पूरा पीआर बंद करा देगा। जो भी उसका ऊपर चढ़ा रहा है ना कोहली को, जो भी उस, उसका पीआर होता है बाहर, पीआर का मतलब होता है कि पैसे देके अपनी रेपुटेशन बड़ी करना, क्रिएट करना बाहर मीडिया में, अच्छी अच्छी चीज़ें लिखना। और जो gambhir आएगा ना तो वो सब बंद करा देगा। हर एक बंदा प्रेज होएगा, हर एक बंदे की तारीफ होएगी जीतने के बाद। और अगर हारे तो वो gambhir प्लेयरों को ठीक करेगा जाके, वो ठीक करेगा। पर होगा क्या, जो मीडिया वगैरह है ये सब चढ़ेगी gautamgambhir पे, पहले ही उन लोगों की जली हुई है। और के और जो bcci वाले हैं वो अंदर पॉलिटिक्स करेंगे तो उनको पता है gambhir जाके मीडिया में बोल देगा कि ऐसा ऐसा मेरे को बोला जा रहा है अंदर। तो ये भी एक चे, बड़ा चेंज आएगा अंदर इंडियन ड्रेसिंग रूम में, थोड़ा पॉलिटिक्स कम होगा। नए नए प्लेयर जो ओडीआई के अगर सिलेक्शन होगा, ओडीआई का सिलेक्शन, तो वो आएंगे विजय हजारे ट्रॉफी में से अंदर। वो लोग ओडीआई की टीम आईपीएल के बेसिस पे नहीं बनाएंगे तभी, अगर gambhir आ गया तो। वो लोग लेंगे विजय हजारे ट्रॉफी में से, जो भी रणजी ट्रॉफी होती है ये सब। टेस्ट का सिलेक्शन होगा रणजी ट्रॉफी में से, फर्स्ट क्लास, फर्स्ट क्लास का जो क्रिकेट होता है पूरा टेस्ट का सिलेक्शन उस बेसिस पे होगा, टी ट्वेंटी के बेसिस पे नहीं, परफॉर्मेंस के बेसिस पे नहीं। और जो टी ट्वेंटी की टीम होगी वो बन सकती है आईपीएल के परफॉर्मेंस पे। ये सब चेंजेस आपको धीरे-धीरे देखने को मिलेंगे अगर gambhir आ गया तो। और यही नहीं, और भी बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। प्लेयरों के एटीट्यूड में, मेंटेलिटी में फ़र्क आएगा। हम लोग हारी हुई मैच, हारी हुई मैच सिचुएशन में उतरेंगे, ऊपर उठेंगे और वो मैच जीतेंगे जाके, ये सब होगा। पर ये सब होगा कब? अ, जब gambhir कोच के लिए अग्री करेगा या उसको, अ, बन जाएगा कोच। फिलहाल ये लोग ज़्यादा बात नहीं कर रहे क्योंकि वर्ल्ड कप का प्रेशर है, अ, सब पे, खास करके राहुल द्रविड़ और उसकी टीम पे। तो पहले वर्ल्ड कप जो भी होगा रिजल्ट, अ, जीते हारे कुछ भी हो, कोच तो न्यू आने ही वाला है। अ, मुझे लग रहा नहीं है कि कंसिडर करेंगे राहुल द्रविड़ को वापस, तो कोई भी आ सकता है। फिलहाल ऑस्ट्रेलिया में rickyponting और लिंगर तो नहीं आ रहे हैं, ये मैं आपको बता सकता हूँ। और, अ, मुझे ऐसा पर्सनली अगर इंडिया की सक्सेस देखनी है ना, सच बताओ हम लोग बहुत नहीं, बहुत वेट कर रहे हैं अभी। अ, 2011 के बाद नहीं जीते हम लोग वर्ल्ड कप, और उससे पहले जीते थे 2007 में। तो दोनों फाइनल में, दोनों टूर्नामेंट में बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन था gautamgambhir का। तो 2007 फाइनल में 75 मारा था उसने, उसमें उसको मैन ऑफ द मैच नहीं मिला था।
और 2011 में भी 97 मारा था हारने वाली पोजीशन से। दो विकेट चले गए थे 28 पे। उसमें भी उसको मैन ऑफ़ द मैच नहीं मिला था। तो ठीक है वो उसका बैड लक है। पर एक बात बताऊँ gambhir का कि हमेशा सच के साइड रहता है। जो होता है मुँह पे बोलता है। फिर लोग उसको गालियाँ देते हैं क्योंकि वो लोग प्लेयर के फ़ैन है या जो भी इंडिया के फ़ैन है। पर जो होगा वो मुँह पे बोलेगा। एक बात मुझे बहुत, ये उसकी बहुत पसंद है कि सच बोलता है, मुँह पे बोलता है। और जो होगा मुँह पे बोलेगा, पर ये सब होगा कब? जब gambhir आएगा। और मैं पर्सनली चाहता हूँ कि वो आए, हम लोग नहीं जीते, जैसे मैं बोल रहा हूँ आपको। और वो, अगर वो आ गया ना तो वो ट्रॉफी है ना, वो हमारे हाथ से ज़्यादा दूर नहीं है, सच बता रहा हूँ। हम लोग शायद टच कर लेंगे वो ट्रॉफी। जल्दी जल्दी टच करेंगे और अच्छी तरह टच करेंगे। और एक वही एक आदमी है जो कर सकता है ये, सच बता रहा हूँ। और अगर ये आ गया तो आप लोग का चॉइस कौन है? तो वो आप मुझे बताओ कमेंट्स में। और आ, मेरे साथ इंटरेक्ट करो आप कमेंट्स में, हम लोग बात करेंगे अच्छे से। मेरा पता है मेरे सब्सक्राइबर बहुत कम है, मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ इतना अच्छा। और बढ़ गया तो ठीक है हम लोग, पर आप लोग सपोर्ट दिखाओ थोड़ा तो अच्छा रहेगा। मेरे लिए भी, आपके लिए भी, क्योंकि मैं सच बोल रहा हूँ तो लोगों को शायद पसंद नहीं आ रहा है gambhir के जैसे जैसे उसके साथ हो रहा है उधर, यहाँ इतने सालों से होते आया था। तो थोड़ा आप लोग सपोर्ट दिखाओ तो मैं भी आगे बढ़ूँ और मेरा भी करियर थोड़ा बने। अभी तो अभी तक तो कुछ हुआ नहीं है तो देखेंगे हम लोग ये सब तो बात की बात है। और आपका कौन है फेवरेट indiancoach? और मैं बता रहा हूँ आपको, बहुत अगर आ गया तो बहुत मज़ा आ जाएगा gambhir। वो हार्दिक पांड्या वगैरह जो भी है सब जो चेंजेस करेगा ना टीम में, देखने लायक होगा। सब्सक्राइब करो आप लोग चैनल और शेयर करो मेरी वीडियो, हम लोग आते रहेंगे।